सोलन में एक महिला इलास करवाने के लिए नालगर से सोलन अस्पताल आई जिसे सोलन के अस्पताल से शिमला रैफर किया गया शिमला में उसकी रिपोर्ट कोरोना पोजिटिव आये थी जिसके बाद सोलन अस्पताल में खलवली मचकी और आनन फानन में अस्पताल का ओपरेश कर सेल कर दिया गया है जो मरीज यहां भरती थे उन्हें भी घर बेज दिया गया है अस्पताल प्रशासन ने उन लोगों की सूची भी तयार कर ली है जो उस महिला के सीधे संपर्ग में आए थे ये जानकारी MS अशोक हंडा ने मीडिया को दी सोलन क्षेत्रिय अस्पताल के MS अशोक हंडा ने मीडिया को बताया कि सोलन इलाज करवाने के बाद शिमला रैफर हुई महिला करोना पोजिटिव आई है इस महिला के संपर्ग में एक चिकित्चक और करीबन 30 लोग इस महिला के सीधे संपर्ग में आए थे जिन्हें आइसोलेट कर दिया गया है जिनका अभी अस्पताल का कुछ क्षेत्र सिल की अगया है जिसे रिपोर्ट आने के बाद खुला जाएगा यह सारे ही जो प्राइमरी कॉंटक्स देखो एक बार ही जब वो शिमला चली गई है उसके बाद वो पेशन्ट और उसके अटेंडेंट्स और वो वो आई डोंट आब कर दिया होगा और उनकी सैंप्लिंग हो रही होगी हमारे यहां पर जस दिन साड़डे की रात को पांची है यह उन्निस की सुबह सुबह उस दिन नौ जने हमारे स्टाफ के इंटु डाइरेक कॉंटक्त आए इंक्लूडिंग कुछ ओटी स्टाफ था दॉक्टर मित्तल थे लेबर रूम का स्टाफ था उन्निस का पूरा दिन इस संडे सारा दिन यहां पर थी उस दिन बारा लोग हमारे पूरे इंटु डाइरेक कॉंटक्त आए और बीस की सुबह जब तक वो रेफर नहीं हुई थी तब तक 10 जने हमारे स्टाफ के उससे कॉंटक्त में आए तो य इन सभी को उसी दिन से मंडे से ही हमने इनको जब हमारे को इन्फोमेशन आई और यह पदा चला कि वो कॉविट पॉस्टर थी उसके बाद इन सभी को यह सभी आईसोलेशन में होम आईसोलेशन में और कॉर्टाइन में आज इनकी सैंप्लिंग होगी इसके साथ साथ जो इन लोगों के संबर्क में आए यह प्राइमरी कंटाक्स के संबर्क में जब एह वोटी का बाकी स्टाफ था इसमें Dr. Mittal की अपनी family है, primary contacts वानों की अपनी family होगी, तो इसमें काफी सारे जने, कतीज तो हमारे staff member है, इनकी sampling तब ही होगी अगर जो primary contacts है, primary contacts में से अगर कोई positive निकलता है, तब ही हम सब की first sampling होगी, या अगर symptoms develop होगी. आज सरफ primary contacts जो मैंने आपको बताया, 35 जने है, ये 30 भी हो सकते हैं, 32 भी हो सकते हैं, थोड़े ज़्यादा ही हो सकते हैं, कम तो नहीं होगी, इनकी आज सब की sampling आज हो जाएगी.